गुड मॉर्निंग बच्चों। आ, मेरे मन कुछ और है हरि ईश्वर के मन कुछ और है। इस कथन को आधार मानकर हम एक कहानी पढ़ते हैं। संसार में कर्म के साथ साथ भाग्य कर्म के साथ साथ भाग्य किस्मत को भी मान्यता दी जाती है। संसार में कई लोगों को बनते बिगड़ते देखा गया देखा गया है। सब दिन जात ना एक समाना सभी दिन एक समान नहीं होते। वाली बात मनुष्य पर सत्य प्रमाणित साबित होती है। हिंदू धर्म की मान्यता है कि प्रारब्ध प्रारब्ध का अर्थ भाग्य, तकदीर, पूर्व जन्म के, पहले जन्म के कार्य। प्रारब्ध के अनुसार ही मनुष्य जन्म लेता है और भाग्य अधीन हो कर्म काम करने को प्रेरित होता है। संसार ईश्वर की प्रेरणा से ही चलता है। ईश्वर को ही जगदाधार, इसका संधि विच्छेद करते हैं, जगत जमा आधार कहा जाता है। जगदाधार का अर्थ है संसार को, दुनिया को संभालने व पालने वाला। मनुष्य तो बस उसके हाथ की कठपुतली है, जैसे वह चाहता है वैसे ही उसको कार्य, वैसे ही उससे कार्य कराता है। इस कथन को आधार बनाकर हम एक कहानी पढ़ते हैं। प्राचीन काल में एक डाकू था रत्नाकर, जो कि यात्रियों को लूटकर अपना और अपने परिवार का पेट पालता था। लोगों ने रत्नाकर के भय डर से उस रास्ते से जाना छोड़ दिया। ईश्वर की प्रेरणा से तीन साधु उस रास्ते से आए। रत्नाकर ने उन्हें रोककर माल निका, निकालने को ललकारा। साधुओं ने उसे बहुत समझाया कि उनके पास कुछ नहीं है, पर वह ना माना। अंत में साधुओं ने कहा कि हमारे एक प्रश्न का उत्तर दे दो। साधुओं ने पूछा, जो पाप कर्म, जो पाप के काम, बुरे काम तुम करते हो, उस पाप में तुम्हारे घर वाले भी हिस्सेदार होंगे या नहीं? तो रत्नाकर बोला, क्यों नहीं, मैं उनके लिए मैं उनके लिए ही तो ये सब करता हूँ। साधुओं ने कहा, घर जाकर एक बार उनसे पूछ लो। रत्नाकर साधुओं को पेट से बांधकर घर गया और अपनी पत्नी से वही प्रश्न पूछा। उसकी आश, आशा के विपरीत उल्ट उसको जवाब मिला कि परिवार का पालन करना उसका कर्तव्य, उसका फर्ज है, वह उसके पाप में भागीदार नहीं होंगे। रत्नाकर दुखी मन से साधुओं के पास आया। उसका मोह भंग हो चुका था। ईश्वर की कृपा से कृपा से उसके हृदय में ज्ञान जागा और वह साधुओं के पैरों में पड़ गया। उसने साधुओं को खोल दिया और अपना अप, अपने अपराध के लिए क्षमा मांगी। रत्नाकर ने उनसे उद्धार कल्याण का मार्ग रास्ता पूछा। साधुओं ने उस पर कृपा की और उपदेश दिया कि राम राम जपो, जिससे तुम्हारा कल्याण होगा और सभी पाप जो है बुरे काम दूर होंगे। रत्नाकर ने इसे ही अपने कल्याण का मार्ग जानकर उल्टा नाम यानी मरा मरा जपना प्रारंभ शुरू कर दिया, क्योंकि वो राम राम बोल नहीं पा रहा था तो उसने उल्टा जपना तो उसने मरा मरा जपना प्रारंभ शुरू कर दिया। तो रत्नाकर ने घोर कठिन तपस्या की, घोर का अर्थ कठिन तपस्या की कहते हैं कि दी, दीमक ने, दीमक, दी यहाँ पे म आएगा, दीमक ने इनके शरीर पर बामी, दीमक होता है जो लकड़ी को कीड़ा लगता है, तो दीमक ने इनके शरीर पर बामी, बामी का अर्थ सांपों का घर, इनके शरीर पर बामी बना ली, अतः इनका नाम वाल्मीकि पड़ गया। तपस्या के प्रभाव से ऊंची पदवी पर पहुंच गए। उल्टा नाम जपत जग जाना, वाल्मीकि भे ब्रह्म समाना, के उल्टा श्री रामचंद्र जी का नाम, राम राम उल्टा, राम राम की जगह पे वो क्या जप रहे थे, मरा मरा, तो उल्टा नाम जपत जग जाना, वाल्मीकि भे ब्रह्म समाना। ब्रह्मा जी ने स्वयं आकर इनको दर्शन दिए और भूतकाल एवं भविष्य जानने की दिव्य अनोखी दृष्टि प्रदान की और रामायण ग्रंथ लिखने की आज्ञा दी। सरस्वती देवी, विद्या की देवी सरस्वती ने भी इन्हें आशीर्वाद दिया। एक दिन वह नदी में स्नान कर अपने आश्रम की तरफ आ रहे थे, तभी उन्होंने क्रौंच पक्षी के जोड़े को क्रीड़ा, क्रीड़ा का अर्थ खेलते, खेल करते देखा। एक बहेलिए शिकारी ने बा, एक बहेलिए के बाण, बहेलिए शिकारी के बाण ने नर पक्षी को मार दिया। उसके वियोग में मादा पक्षी किस प्रकार तड़पी, ये देख वाल्मीकि जी का हृदय द्रवित, द्रवित का अर्थ पसीज दया से भर गया, द्रवित हो गया और रामायण का पहला श्लोक उनके होठों से प्रस्फुटित, प्रस्फुटित का अर्थ पैदा हुआ था, निकला। तो पहला श्लोक जो है उनके उनके होठों से प्रस्फुटित हुआ। उसी दिन से उन्होंने उस पवित्र ग्रंथ की रचना प्रारंभ शुरू कर दी। बाद में अपने वनवास काल में माता सीता महर्षि वाल्मीकि के आश्रम में आकर ही रही थी। महर्षि वाल्मीकि ने यह सिद्ध कर दिया कि वही शरीर पवित्र है जिसने श्री राम जी का भजन किया है। तो आगे बढ़। सोई पावन सोई सुभग शरीरा, जो तनु पाए भजे रघुबीरा। सोई मने वही पावन पवित्र है, सोई वही सो ही सुभग भाग्यवान शरीर है जो तनु पाकर, जो इस शरीर को पाकर श्री रामचंद्र जी का भजन करता है। महर्षि के आश्रम में माता सीता ने दो पुत्रों को जन्म दिया। उनका नाम लव और कुश था। महर्षि ने उन्हें शिक्षा दी और वान विद्या सिखाई। राजा रामचंद्र द्वारा अश्वमेध यज्ञ किए जाने के समय लव कुश ने अयोध्या जाकर उनको रामायण गाकर सुनाई। अतः निष्कर्ष निकलता है कि रत्नाकर डाकू बनने के लिए पैदा नहीं हुए थे, अपितु विश्व वंदनीय संसार के द्वारा पूजनीय कवि बनने के लिए पैदा हुए थे। यानी जो रत्नाकर ने चाहा वह नहीं हुआ और जो ईश्वर ने चाहा वही हुआ। वैसा ही विधि का विधान बन जाता है जैसा ईश्वर चाहता है। तो अंत में हम कह सकते हैं कि मेरे मन कुछ और है, हरि भगवान के मन में कुछ और है। तो बच्चों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिए। धन्यवाद।